नमशकार दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है जैसा कि आप सब जानते हैं फरवरी का महिना आधा निकल चुका है और ये महिना जो है हमारे पर्मानेंट प्लांट्स के लिए काफी अच्छा है ताकि हम उनकी अच्छे से सफाई वगर कर सके कटाई छटाई कर सके और उनमें अच्छे से खाद वगर डाल सके तो बस यही काम मैं आज अपने जैड प्लांट पर करूंगी देखिए हमारे पास काफी सारे प्लांट होते हैं तो धीरे धीरे करकर ही हम उनमें अच्छे से फटिलाजर वगर कटिंग वगर कर पाते हैं तो मैंने भी आज मैं अ यह इसकी पतियों को वश वगर किया था, लेकिन फिर भी इस पर डस्ट वगर काफी जम गई रही है, और देखिए मेरे एक टोपि या उरी थी, जिसकी की काफी सारी पतियां निकल चुकी है, और इस तरह से हो गई, लेकिन अभी इसमें ग्रोथ स्टार्ट हो गई है, तो इस इसकी भी मैं अच्छे से पहले पतियों वगर को साफ कर लूँगी पानी से ताकि यह जित्ती भी धूल मिट्टी है सारी हमारी प्लांट से साफ हो जाए और बाकी और भी जो मैंने लगा रखे हैं चोटी-चोटी प्लास्टिकी बोटल वगर कंटेनर्स में उनकी भी अच्छ आसानी से लगा सकते हैं और काफी जादा प्लांट बना सकते हैं यह बहुत ही आसानी से लगने वाला प्लांट है बस इसको अगर तीन से चार घंटे की अच्छी दूप मिले या आप पूरे दिन की भी दूप दे सकते हैं तो यह प्लांट काफी अच्छा चल जाता है यह इंडोर प्लांट नहीं है, इसको अगर हम अंदर रखते हैं, तो ये वहां नहीं चल पाता है, बस इसको अच्छी दूप चाहिए, तो ये कहीं पर भी आसानी से चल जाता है, और अभी इस टाइम पे हम अपने जैड प्लांट को जैसी भी कोई शेप बगर देना चाहें, दे उपर से भी कट कर सकते हैं, या फिर उसकी थोड़ी-थोड़ी पिंचिंग करते रहिए, पिंचिंग करने से जहां से आपने उसको पिंच किया है, वहां से उसमें दो से तीन ब्रांच निकलेगी, और प्लांट अमारा काफी घना हो जाएगा, तो उपर से इस तरह से दो से तो इस तरह से मैं थोड़ी थोड़ी उसकी कटिंग वगर कर लूँगे सभी प्लांट की और इस यह जो इसमें मैंने प्लांट लगाया हुआ इसको मैंने तोड़ा ट्री की शेप दिया है तो चार से पांच कटिंग को एक साथ लेकर के किसी भी दागी की मदद से बांद तो यह पेड की तरह दिखने लग जाएगा अब देखिए बिलकुल ही छोटे से पोट में लगा हुआ है तो इसमें गुड़ाई कर पाना भी बहुत मुश्किल हो रहा है और खाद वगर देना भी थोड़ा मुश्किल है लेकिन साइडों से मैं इस तरह से हलका-लका की चनवेश तो आप वह भी ले सकते हैं या फिर वर्मीकम्पोस्ट ले सकते हैं बहुत अच्छी खाद होती है वर्मीकम्पोस्ट तो बस अ अब मैं अपने इस तरह के जो पोटवगर धां उनमें इसको अच्छे करके रख दिया था और इसमें थोड़ा सा नीम की खली भी डाली है तो अब इसको मैं गाफी जाधा पानी में डालकर करके मिक्स कर लों की कमपोस्ट टी बना करके अपने सभी प्लांट को दे सकते हैं देखिए इसको लगाना बहुत आसान है यह चोटे से चोटे कंटेंबर में बहुत आसानी से चल जाता है प्लास्टिक की बोटल डिब्बे कहीं पर भी आप लगा सकते हैं और जितनी भी अप कटिंग्स वगर निकली है उनको भी हम बेकार नहीं फैकेंगे कटिंग वगर निकलती रहती है तो इस तरह से मैं तो उनको लगाती रहती हूं ताकि हमारे और भी प्लांट बनते रहते हैं तो बस मिट्टी में एक हिसा गार्डन सोल है और थोड़ी सी रीवर से इंडाली है जिससे हमारी चोटी सी कटिंग भी आप आसानी से लगा सकते हैं आप चाहिए तो बढ़ा पोट भी ले सकते हैं लेकिन मैं इस तरह के छोटे पोट में लगाऊंगी बाद में अगर कोई बढ़ा पोट हुआ तो इसमें फिर इसको शिफ्ट कर दूँगी बिल्कुल इसकी छोटी सी शोटी कम देना है या फिर मिट्टी को ऊपर से 3-4 इंच सूकने के बाद ही ना है और कटिंग लगाने पर बस कटिंग में भी पानी का ध्यान रखना आपको कि इसमें हलका सही हम स्प्रे करेंगे मिट्टी मेरी पहले से गीली है जादा नहीं इसमें पानी डालना और किसी चाया वाली जगह पे रखतेंगे तो फ्रेंड्स यही था बस मेरा आज का वीडियो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल पर अगर नए है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कीजिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद